अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, ये Math क्लास है 9th के लिए और आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं नया चैप्टर उसका नाम है Polynomials। Polynomials में हम पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन लेते हैं ताकि हम अच्छी तरह अंडरस्टैंड कर सकते हैं चैप्टर। तो let us begin. यहाँ पे मैंने एक टर्म दी है, आप देख रहे हैं फोर एक्स क्यूब, एक अलजेब्रिक टर्म है जो क्लास एट्थ में आपने पढ़ा है अलजेब्रा। तो फोर एक्स क्यूब जो एक क्यूब होता है इसको हम डिग्री बोलते हैं, एक्सपोनेंट, और ये जो एक्स है इसके साथ उसको बोलते हैं वेरिएबल, और जो ये होता है न्यूमरल इसके साथ वेरिएबल के साथ ये वाला इसको बोलते हैं हम कोएफिशिएंट, और कलेक्टिवली इसको हम बोलते हैं टर्म। फिर मैंने नीचे दिया है यहाँ पे एक एक पॉलिनॉमियल है four x cube plus two x plus three. ये जो टर्म खाली जिसके जिसके साथ में एक्स नहीं होता है, वेरिएबल नहीं होता है, उसको बोलते हैं हम कांस्टेंट पॉलिनॉमियल या कांस्टेंट टर्म। फिर है डिग्री ऑफ Polynomials, हाँ ये याद रखिएगा, होल नंबर खाली होता है, यानी अगर हम कोई भी पॉलिनॉमियल हमें देखना हो तो उसकी डिग्री होनी चाहिए एज ए होल नंबर, ये याद रखिए। यहाँ पे मैंने दिया आपके लिए x square x raise power one by two under root y. तो आप बता सकते हैं इसमें कौन पॉलिनॉमियल है, ये देखकर होल नंबर होना चाहिए, तो वन बाई टू तो होल नंबर नहीं है तो ये नहीं होगा, रूट भी तो वन बाई टू है तो नहीं होगा, तो हमारा सीधा आंसर आता है एक्स स्क्वायर। Very good. फिर हम Polynomials के टाइप्स देखते हैं on the basis of number of terms. अगर एक टर्म पॉलिनॉमियल में होगी सपोज फोर एक्स या फाइव एक्स खाली, तो इसको बोलते हैं हम मोनोमियल, ठीक। फिर दूसरा अगर दो टर्म्स होंगी तो उसको बोलते हैं हम बाइनोमियल, टू यानी bi, four x square plus two x, and so many examples are there. फिर अगर तीन टर्म्स होंगी, थ्री टर्म्स, उस पॉलिनॉमियल को हम बोलते हैं ट्राइनोमियल, और इन सबको बोलते हैं पॉलिनॉमियल। तो ये आपको पता है, आपको समझ आया होगा। फिर लेते हैं हम डिग्री के बेसिस पर, on the basis of degree. अगर इस पे डिग्री देखिए आप, इस पे एक्स को रेज पावर वन है, हम यूजुअल नहीं लिखते हैं, तो जिसको जिसका रेज पावर वन होगा, जिस टर्म का, जिस पॉलिनॉमियल में हाईएस्ट पावर होगा वन, तो उसको बोलते हैं लीनियर पॉलिनॉमियल। अगर हाईएस्ट डिग्री होगी पॉलिनॉमियल की टू, तो उसको बोलते हैं क्वाड्रेटिक। वेरी गुड। अगर हाईएस्ट डिग्री होगी थ्री, क्यूब यानी, उसको बोलते हैं क्यूबिक पॉलिनॉमियल। अगर कोई भी डिग्री नहीं, खाली हमारे पास ज़ीरो है, तो उसको बोलते हैं हम ज़ीरो पॉलिनॉमियल। बिल्कुल ठीक आया आपको समझ है, चलो अच्छी बात। अब आते हैं दूसरे टाइप का जो पॉलिनॉमियल होता है, जिसमें हम डिग्री भी देखते हैं और देखते हैं साथ में कितने वेरिएबल्स हैं। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे हमारे पास four x plus two y minus three, ये एक पॉलिनॉमियल है हमारे पास। यहाँ पे दो किस्म के वेरिएबल हैं, तो इसको बोलते हैं हम two variable polynomial, two variable.
ठीक। हाँ, अगर डिग्री देखें इसकी, इसकी भी एक है, इसकी भी एक, तो वन को हमें पता है उसको बोलते हैं लीनियर, तो लीनियर है ये, लेकिन टू वेरिएबल। इसमें भी देखें, इसमें खाली एक्स है और यहाँ पे भी एक्स है, तो यहाँ पे तो वेरिएबल चेंज नहीं होता है, तो इसको बोलते हैं वन वेरिएबल। ठीक बेटा, ये भी समझ आया होगा। फिर हमारे पास है t raise power four, y cube, x square. देखिए यहाँ पे कितनी टाइप्स के वेरिएबल है, वन, टू एंड थ्री, तो इसको क्या बोलेंगे हम, थ्री वेरिएबल पॉलिनोमियल। तो ये आता है हमारा इंट्रोडक्शन इसमें। और इस, इसी बिना पर आप एक्सरसाइज जो हमारी एक्सरसाइज पॉलिनोमियल की है 2.1, ये आप, ये आपके लिए होमवर्क है और अपनी नोटबुक पे ये कीजिएगा और मुझे उसका स्क्रीन शॉट सेंड कीजिए ताकि मैं देख सकूं कि आपको आता है कि नहीं। और कहीं पे भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम या कोई किल्लत महसूस हो तो प्लीज़ मुझे फ़ोन कीजिएगा, मैं आपको भरपूर तरीके से गाइड करूँगा वहाँ पे, ताकि आप बिल्कुल अच्छे मैथमेटिशियन बन जाएं। Thank you very much.